Hello guys, welcome back to Pariksha Guru academy. आज लेकर आए एक बार फिर से आपके लिए biology का पार्ट थ्री। गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलो बिना देर करे पढ़ते हैं सबसे पहले मोटिवेशन थॉट और उसके बाद पढ़ाएंगे क्वेश्चन, फिर देना आप आंसर। देखते हैं मोटिवेशन थॉट। पहला लिखा है अमित ने, हमारे जीने का तरीका कुछ अलग है, हम उम्मीद पर नहीं अपनी ज़िद पर जीते हैं। बहुत सही है, ज़िद्दी होना बहुत ज़रूरी है लाइफ में। अगर आप ज़िद्दी हो ना तो आप कुछ भी हासिल कर सकते हो। चलो देखते हैं, एक और लिख गया मैंने दूसरा, यह है काजल का। Failure is the opportunity to begin again more intelligently. मतलब जो आपकी असफलता होती है, असफलता आपके लिए बड़ा अवसर है जो फिर से शुरू करने की ज़रूरत है अधिक बुद्धिमानी से। ठीक है, जो आप असफल होते हो तो वो आपकी क्या है, एक अवसर है, मतलब नई दूसरी बार के लिए, दूसरी बार के लिए आपका अवसर है। और to begin again more intelligently, और दोबारा से फिर से शुरुआत करने के लिए अधिक अधिक बुद्धिमानी से। आगे समझ में? थोड़ी यार इंग्लिश मेरी वीक है, इंग्लिश मुझे इतनी अच्छी नहीं आती है। चलो एक बार और बता देता हूँ, वो मैंने अलग अलग करके बता दिया, अब समझ में नहीं आया। जो फे आपकी असफलता होती है वो एक आपके लिए दोबारा नेक्स्ट टाइम के लिए क्या बनती है, सफलता बनती है। और जब शुरुआत करो दोबारा से तो फिर एक बार फिर से अधिक बुद्धिमानी से शुरुआत करना चाहिए। इसका मतलब ये था, मैंने अब बता दिया वैसे हिंदी में पूरा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या बोलता है। वृद्धि वलय ग्रोथ रिंग्स किसकी क्रिया से बनते हैं। फास्ट तरीके से चलूँगा गाइस, और मैं आपको क्वेश्चन की वन बाय वन डिटेल बताता रहूँगा जितना पॉसिबल हो सकता है। तो वृद्धि वलय ग्रोथ रिंग्स किस क्रि-, किसकी क्रिया से बनते हैं? कैम्बियन, जाइलम, फ्लोएम, जाइलम या और फ्लोएम। तो किसकी क्रिया से बनते हैं वृद्धि वलय? जो पेड़ों में वृद्धि ब-, मतलब रिंग्स बनते हैं किसकी वजह से बनते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कैम्बियन की वजह से। अच्छा, ये जाइलम और फ्लोएम जो आ गया इसके बारे में भी जान लेते हैं। देखिए जाइलम क्या होता है, ये जो होता है जल और खनिज को अवशोषित कर पौधों के अन्य भागों में पहुंचाता है, जल और खनिज लवण को। ठीक है, याद रखना। एक हिसाब से ये सोचो, ये जो है आपका जल पहुंचा, जाइलम से आ गया जल, तो ये जल पहुंचाएगा और खनिज लवण पहुंचाने का काम करता है पेड़ों में। और फ्लोएम जो होता है, फ्लोएम क्या करता है, ये आपका कार्बोहाइड्रेट को पौधों को अन्य भागों में पहुंचाता है। ठीक है, मतलब एक हिसाब से समझ लो खाना जो पहुंचाएगा वो आपका फ्लोएम पहुंचाएगा। क्वेश्चन नंबर टू, ये बड़ा क्वेश्चन है। परागण पॉलीग्रेन्स का अर्थ क्या है? अर्थ है, चारों ऑप्शन पढ़ो और फिर आंसर देना है इसका। आपका प्रजनन तंत्र से जो है आज ज़्यादा क्वेश्चन है इसमें। देखो सबकी जो इंग्लिश वाले हैं ना, उनके लिए मैं बीच बीच में बड़ा कठिन वर्ड का इंग्लिश टाइप करवाता हूँ ताकि आपको याद हो, ताकि जो है इनमें दिक्कत ना हो, क्योंकि ये परागकण ही उन लोगों को थोड़ा सा समझ में मुश्किल हो जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, परागधानी से परागकण का वर्तिकाग्र पर आना। ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, अनिषेक फल फ्रूट जो होता है वह जिसमें होते हैं क्या होते हैं? अनिषेक फल कौन सा होता है? तो पार्थेनो पार्थेनोकार्पिक फ्रूट कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बिना परागण और निषेचन के बना फल जो होता है वो अनिषेक फल कहलाता है। देखो अनिषेक फल होता है क्या? जिसमें निषेचन भी नहीं होता, परागण भी नहीं होता, वो अनिषेक फल कहलाता है। ये आपके कौन कौन से होते हैं? जैसे आपका केला हो गया, अंगूर हो गया, ये सब क्या है? अनिषेक फल हैं, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट बोला जाता है। पराग क्या है? नर युग युग्मकोद्भिद, मादा युग्मकोद्भिद, नर बीजाणु योद्भिद या फिर मादा बीजाणु कोद्भिद। यार ये तो हिंदी में भी बहुत टफ है, नाम लेने में ही नहीं आता है। तो परागकण क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नर युग्मकोद्भिद। मुझे ऐसा लगता है ये हिंदी वाला जो अपना बिल्कुल उसमें लिया जाता है, हिंदी को थोड़ा सा वैसे समझाना चाहिए ताकि ईजिली समझ में आ जाए, क्योंकि समझने में बहुत दिक्कत आती है, मतलब समझ नहीं पाता है, जबकि होते वही चीज़ है, कुछ अलग नहीं होता। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोलता है? आवृत बीजी एंजियोस्पर्म पादरों में भ्रूण कोश प्रायः होता है आगुणित, द्विगुणित, त्रिगुणित या किसी भी प्रकार का। इंग्लिश वालों को आगुणित द्विगुणित समझ में आ रहा है, ये मतलब दो से मिलकर होता है, ठीक है, इस तरीके से होता है। त्रिगुणित मतलब तीन से। तो एंजियोस्पर्म पादरों में भ्रूण कोश प्रायः होता है, तो भ्रूण कोश को क्या बोलते हैं? एम्ब्रॉयज, एम्ब्रॉय नहीं, इसे बोलेंगे आपका एंडोस्पर्म। भ्रूण कोश को बोलेंगे एंडोस्पर्म।
आपका भ्रूण को बोलते हैं, जो भ्रूण होता है उसे बोलते हैं एम्ब्रॉय। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, नहीं ऑप्शन डी नहीं, ऑप्शन बी होगा, द्विगुणित। यार गलत लग जाता है। आवृत बीजी पादों में जो भ्रूण कोश प्राय होता है वो आपका द्विगुणित होता है, ठीक है। और जो भ्रूण होता है आपका एम्ब्रायो होता है, उसमें क्या होता है, कैसा होता है आपका, तो उसमें पादपों में होता है त्रिगुणित होता है, मतलब उसमें तीन गुना होता है, इस तरीके से। क्वेश्चन नंबर सिक्स, बीज किससे बना होता है? भ्रूण से, भ्रूण कोश से, अंडाशय अंडाशय से या फिर बीजांड से? ये भ्रूण कोश को एम्ब्रोसाइक बोलते हैं। अच्छा, एंडोस्पर्म जो होता है वो टू एन गुना जो है उसे बोलते हैं। अरे यार उल्टा बता दिया मैंने भी, ठीक है। भ्रूण कोश को एम्ब्रोसाइक बोलते हैं, याद रखना। तो बीज किससे बना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बीजांड से, ओव्यूल से। क्वेश्चन नंबर सेवन, एक ही पादप में एक पुष्प के परागकणों का दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर जाना कहलाता है, क्या कहलाता है? चारों ऑप्शन पढ़ो और फिर आंसर देना। एक ही प्लांट जो है उसका एक पुष्प के परागकणों का दूसरे के वर्तिकाग्र पर जाना, तो क्या कहलाएगा? जल्दी से आंसर दो इसका फटाफट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, geitonogamy. Question number eight, सुपारी एरका नट का खाने योग्य भाग होता है। सुपारी का जो खाने का योग्य होता है उसका कौन सा भाग होता है? बीज बड़ा, भ्रूणपोष या फिर अंतःफलभित्ति या मध्य फलभित्ति। तो सुपारी का खाने का योग्य भाग कौन सा होता है? तो ऑप्शन बी, भ्रूण पोष जो होता है आपका वो इसका खाने वाला भाग होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, कौन सा फल नट है? मूंगफली, सुपारी, अखरोट या काजू? क्या है? नट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, काजू। क्वेश्चन नंबर टेन, नारियल में खाने योग्य भाग होता है कौन सा होता है? भ्रूणपोष, मध्य फलभित्ति, अंतःफलभित्ति या बाह्य फलभित्ति? ये तो बता सकते हो, मुझे पता था ऊपर वाले क्वेश्चन थोड़े से टफ थे।
लेकिन वही है ना, सीरीज़ में टफ भी होना चाहिए, मॉडरेट भी होना चाहिए, इजी भी होना चाहिए, सारे टाइप के क्वेश्चन होना चाहिए, तभी तो पेपर बनेगा आपके। अगर मैं इजी क्वेश्चन ले लूँ बार बार तो फिर आप ईजिली कर दोगे, मॉडरेट रखूँ तब भी आप थोड़ा सा सही कर सकते हो, टफ वाले में थोड़ा सा अटक जाते हो। इसमें से अगर ये जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ, जैसे आज का मान लो इसमें थर्टी क्वेश्चन होंगे, ठीक है, अगर जो भी इसमें से पंद्रह भी या पंद्रह से बीस के आसपास भी पहुँच रहा है ना, तो यकीन मानिए उसकी SCIENCE अच्छी है, biology तो अच्छी है, इतना तो मैं मान सकता हूँ। अगर पंद्रह से बीस क्वेश्चन के आसपास भी पहुँच रहा है तो, क्योंकि मुझे पता है ये लेवल थोड़ा अच्छा है, तो इस वजह से आप पढ़ते रहा करो। ये नहीं कि समझ में नहीं आया वीडियो छोड़ के चले गए कि अरे आज तो समझ में नहीं आ रहा, आज नहीं पढ़ेंगे। जब आप डेली डेली ये चीज़ें मुझसे पढ़ते रहते हो, आपने देखा होगा बहुत सारी चीज़ें मैं आपको सुबह वाली वीडियो में जो कराता हूँ, स्टैटिक जीके वाला, जी ए जी के का पार्ट चलता है, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें आपको पहले समझ में नहीं आती होंगी, लेकिन मैं लगातार कंटिन्यू करा रहा हूँ, अब चीज़ें समझ में आ रही हैं। कोई सा भी आप कभी भी अपना प्रैक्टिस सेट लगाओ ना, जब ना कोई किसी पेपर का, तो आप देखना कितने क्वेश्चन सॉल्व करते हो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भ्रूण पोष में नारियल के खाने योग्य भाग होता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, आवृत बीजी पौधों के बीज में होता है, केवल बीजपत्र होता है, केवल भ्रूणपोष होता है, केवल पिलम्यूल और रेडिकॉल होता है, या सुप्त एम्ब्रियो होता है। तो आवृत बीजी मतलब एंजियोस्पर्म, एंजियोस्पर्म। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, सुप्त एम्ब्रियो, सुप्त भ्रूण। ठीक है, सुप्त भ्रूण जो है वो आपका आवृत बीजी पौधों के बीज में होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मक्का का दाना है बीज, वास्तविक भ्रूण या अवास्तविक फल। तो मक्का का दाना कैसा है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, वास्तविक फल है। चलो मैं इससे बता देता हूँ, वास्तविक फल होता है, अवास्तविक फल होता है। इसमें क्या होता है, जिस फल का विकास ओवरी मतलब कि भ्रूण में होता है वो वास्तविक फल होता है, और जो अवास्तविक फल होते हैं जिनका विकास मतलब भ्रूण को छोड़कर वो ओवरे मतलब अंडाशय, यार उल्टा उल्टा बता देता हूँ, जो आपका ओवरे होता है अंडाशय को छोड़कर इसके अलावा फूल के किसी भी भाग में होता है तो वो आपका क्या कहलाता है, अवास्तविक फल, असत्य फल कहलाता है। जैसे कि आपका सेब हो गया, नाशपाती का हो गया, ये आपका असत्य फल कहलाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक सच्चा फल होता है, अभी मैंने ऊपर बताया भी था, विकसित अंडाशय, विकसित बीजांड, निषेचित एवं विकसित अंडाशय, निषेचित एवं विकसित बीजांड।
तो क्या होता है एक सच्चा फल? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, निषेचित एवं विकसित अंडाशय, अंडाशय। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कटहल जैक फ्रूट में मांसल खाने योग्य भाग है सहपत्र, सहपत्रक, सहपत्रक तथा परिदलपुंज या परिदलपुंज। तो किसमें खाने योग्य भाग है कटहल में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सहपत्र और परिदलपुंज, ब्रैकेट्स एंड पेरियंथ, जो आपका है कटहल में खाने वाला भाग होता है। मेनली समझ लो जो अंदर का भाग होता है और जो बीज भी निकलता है वो खाने वाला होता है इसमें। क्वेश्चन समझ, क्वेश्चन फिफ्टीन, अधिकांश पादप वायरस में जेनेटिक पदार्थ है डीएनए, आरएनए, प्रोटीन या फिर लाइसोजाइम। तो अधिकांश पादप वायरस में जेनेटिक पदार्थ कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आरएनए। ठीक है, आरएनए जो है इसमें जेनेटिक, अधिकांश जेनेटिक वायरस पदार्थ है। इसके अलावा इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? राइबोन्यूक्लिक एसिड, और डीएनए की डाइऑक्सी रिबोन्यूक्लिक एसिड। ठीक है, डीएनए की होती है डाइऑक्सी डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। और अच्छा, इससे रिलेटेड एक चीज़ और, और याद आ गई मुझे, डीएनए, डीएनए का जो डबल हेलिक्स संरचना का, द्विकुंडली जो संरचना का निर्माण किसने किया था? वॉटसन एवं क्रिक ने किया था उन्नीस सौ बासठ में, वो उन्नीस सौ तिरपन में किया था, उन्नीस सौ बासठ में उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। ठीक है, पूछ लेते हैं डीएनए की द्विकुंडली संरचना का खोज किसने की, तो आपका वॉटसन एवं क्रिक ने उन्नीस सौ तिरपन में। अच्छा, डीएनए जो होता है आपका, डीएनए एक आनुवंशिक पदार्थ है जो कि आपका मदर से फा, वो फादर से बेटे में, बेटे से बेटी में, इस तरीके से चलता रहता है, बच्चों बच्चों में चलता है, आनुवंशिक कहलाता है, इतना तो समझ में आता ही है। तो जो छोटा सा भाग होता है डीएनए का, जो छोटा सा महज भाग होता है, तो वो आपका क्या कहलाता है? जीन कहलाता है, जिसे आप जीन बोलते हो, जीन कहलाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जंतु वायरस में आनुवंशिक पदार्थ अधिकांशतः होता है डीएनए, आरएनए, डीएनए आरएनए या डीएनए या आरएनए। तो जंतु वायरस में आनुवंशिक पदार्थ अधिकांशतः कौन सा होता है? जल्दी से आंसर दो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, डीएनए या आरएनए।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, प्रतिजैविक औषधि अधिकतर किसमें मिलती है? जीवाणु में, विषाणु में, शैवाल में या फफूंदी में? प्रतिजैविक औषधि का मतलब जानते हो, एंटीबायोटिक जैसे वो कह सकते हैं हिसाब से। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, जीवाणु में मिलती है। अच्छा, इससे रिलेटेड मैं एक, एक दो चीज़ें बता देता हूँ आपको, फिर आप याद रखना। देखिए, ये शैवाल होता है, मुझे शैवाल से रिलेटेड एक चीज़ याद आ रही है। शैवाल में एक लेमेनेरिया, हाँ लेमेनारिया, लेमेनारिया नामक शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है, याद रखना। लेमेनारिया शैवाल जो होता है एल्गी होता है, उससे क्या होता है आपको आयोडीन प्राप्त होता है। और शैवाल के अध्ययन को क्या कह लेते हैं, फाइकोलॉजी बोला जाता है। और जो आपकी नीलहरित एक होता है, दूसरा नीलहरित शैवाल होता है, ब्लू ग्रीन एल्गी, ये धान के खेतों में पाया जाता है। और फिर आगे आपका कवक होता है, इससे एक दूसरा कवक के अध्ययन को क्या कहते हैं, माइकोलॉजी करते हैं। और ये अपनी जो कवक शैवाल जो होता है वो अपना भोजन खुद बनाते हैं, और जबकि कवक क्या होते हैं, अपना भोजन खुद नहीं बनाते, क्योंकि इसमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है, शैवाल में क्लोरोफिल पाया जाता है। ठीक है, और एक, एक एंटीबायोटिक और होती है आपकी, नाम नहीं आ रहा मुझे, पेनिसिलिन नामक सुना होगा तो, तो पेनिसिलिन किससे प्राप्त होता है, तो पेनिसिलियम नोटेटम से पेनिसिलिन, पेनिसिलिन नामक एंटीबायोटिक दवा बनाई जाती है। ठीक है, जो पेनिसिलिन, पेनिसिलिन जो एंटीबायोटिक होती है उसकी खोज किसने थी, की थी, अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर ने उसकी खोज की थी। ठीक है, अब वो बनाई किससे, बनाई किससे जाती है, तो आपकी पेनिसिलियम नोटेटम से। ठीक है, बता दिया यार, याद आता रहता तो मैं आपको बता देता हूँ। मैं चाहता हूँ कि जितना हो सकता है मैं आपको बता दूँ ताकि आपको याद रहे, आपको समझ में आ जाए। वायरस की सर्वप्रथम खोज किसने की, ये तो बता ही सकते हो इजीली। तो जीवाणु की खोज किसने की, मतलब वायरस की खोज किसने थी, तो ऑप्शन डी, वो ऑप्शन सी डी इवानोवास्की ने की। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, जीवाणु की खोज किसने की, तो जीवाणु की खोज किसने की, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option A, A B Leeuwenhoek ने की। ए बी ल्यूवेनहॉक ने इसकी खोज की थी। ठीक है, अब जी नाम आ गए दो तीन, मैं इनके बारे में बता देता हूँ। देखिए, जो लुइस पास्चर होते हैं, इन्होंने किसकी खोज की, हाइड्रोफोबिया की खोज, हाइड्रोफोबिया के टीके की खोज की, जो कि आपका कुत्ता काटने से हो जाता है, हाइड्रोफोबिया रोग हो जाता है, तो उसके टीके की खोज की है लुइस पास्चर ने। उसके बाद आ गया आपका रॉबर्ट कोच, तो हैजे के टीके के जो टीका बनाया वो किसने बनाया? रॉबर्ट कोच ने। रॉबर्ट हुक ने सबसे सोलह सौ पैंसठ में कोशिका की खोज की थी, जो आपकी cell होती है उसकी खोज किसने की? रॉबर्ट हुक ने की थी सबसे पहले सोलह सौ पैंसठ में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जीवाणु को पादप मानते हैं क्योंकि इनमें क्या होता है? ऑप्शन पढ़ो और फिर आंसर दो। जीवाणु को पादप मानते हैं क्योंकि इनमें दृढ़ कोशिका भित्ति होती है, वे गति नहीं करते, सभी जगह उपस्थित होते हैं, विखंडन द्वारा मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब फिजन द्वारा जो होते हैं वो मल्टीप्लाई करते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, इसमें दृढ़ कोशिका भित्ति होती है, इसमें स्ट्रॉन्ग cell वॉल पाई जाती है आपके जो बैक्टीरिया होते हैं उसमें, इसी वजह से इन्हें पादप बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, उपापचय दर सर्वाधिक होती है चूहे में, मनुष्य में, हाथी में या फिर बंदर में? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, चूहे में। उपापचय को बोलते हैं मैं, हाँ, मेटाबॉलिक रेट, मेटाबॉलिक रेट बोला जाता है। उपापचय को क्या बोलते हैं? मेटाबॉलिक रेट जो होती है वो सर्वाधिक किसमें होती है? आपकी चूहे में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, जब एटीपी का परिवर्तन एडीपी में होता है तो उत्पन्न होता है हार्मोन, एनर्जी, एंजाइम या फिर विद्युत। ये कर्जा लिख दिया, ये क्या होगा आपका? ऊर्जा। तो जब एटीपी का परिवर्तन एडीपी में होता है तो उत्पन्न क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऊर्जा, एनर्जी उत्पन्न होती है। क्या उत्पन्न होती है? ऊर्जा उत्पन्न होती है। ठीक है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है आपका एटीपी का? एडी, एडिस, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। ठीक है, और जो इसका एटीपी होता है एडिनोसाइन डाइफॉस्फेट। अच्छा, इससे रिलेटेड मैं एक दो चीज़ बता देता हूँ, वो आप ध्यान से सुनना। यार याद नहीं आ रहा है एटीपी के जो साइकिल चलती है, देखिए ऐसी मैं बता देता हूँ। जो एटीपी होता है देखो एडी में बदलता है तो ऊर्जा निकलती है, ठीक इसी तरीके से एडीपी का एटीपी में परिवर्तन होता है तब भी ऊर्जा जुड़ती है, इस तरीके से होता है। मैं किसी दिन एटीपी और एडीपी के बारे में भी बता दूंगा क्वेश्चन वाइज में ही, कभी ना कभी आ जाता है। उपापचय मेटाबॉलिज्म के परिणाम स्वरूप ऊर्जा किस रूप में तुरंत रखी जाती है? ये आपका ऊर्जा का कर्जा लिख दिया भाई, ये क्या है?
तो उपापचय मेटाबॉलिज्म के परिणाम स्वरूप ऊर्जा किस रूप में तुरंत रखी जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एटीपी के रूप में रखी जाती है। क्वेश्चन नंबर 24, शरीर के लिए एंजाइम बहुत आवश्यक है क्योंकि शरीर का रचनात्मक भाग है, ऊर्जा प्रदान करते हैं, जीव रासायनिक क्रियाओं के उत्प्रेरक हैं या तंत्रिका क्रियाओं का नियंत्रण करते हैं। तो शरीर के लिए एंजाइम बहुत आवश्यक हैं क्योंकि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जीव रासायनिक क्रियाओं के उत्प्रेरक कैटालिस्ट होते हैं। ये हमारे कोई भी क्रिया कराने में क्या होते हैं, उत्प्रेरक होते हैं, शरीर की कोई भी क्रिया। क्वेश्चन नंबर 25, ग्लूकोज के जल तथा CO2 के पूर्ण अपघटन में एटीपी अणु उत्पन्न होते हैं। तो कितने अणु एटीपी अणु उत्पन्न होते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, 38 एटीपी अणु उत्पन्न होते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, प्रोटीन की इकाई है ग्लूकोज, केंद्रक, अमीनो एसिड या न्यूक्लियोटाइड। तो प्रोटीन की इकाई क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अमीनो एसिड, जो कि आपके क्या है, प्रोटीन की इकाई है। क्वेश्चन नंबर 27, 26 था पहले वाला। ग्लाइकोसिस में परिवर्तन होता है प्रोटीन ग्लूकोज में, ग्लूकोज फ्रक्टोज में, मंडू स्टार्च इंटू ग्लूकोज में या ग्लूकोज पायरुविक अम्ल में। तो किसमें होता है? ग्लाइकोसिस में परिवर्तन होता है। किसमें परिवर्तन होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ग्लूकोज पायरुविक अम्ल में। ठीक है, ये ग्लाइकोजन ग्लाइकोसिस परिवर्तन कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 28, कोश इसे बोलेंगे cell में प्रोटीन संश्लेषण का स्थान है माइटोकॉन्ड्रिया, केंद्रक, राइबोसोम या फिर केंद्रकाएं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C, ribosome.
ठीक है, याद रखना। अच्छा, ये प्रोटीन संश्लेषण का काम करता है आपका राइबोसोम। ये छोटे छोटे cell, जैसे कि आपका कोई भी बॉडी है, जैसे हमारी बॉडी है, हमारी बॉडी किससे बनी हुई, मिलकर बनी है, तो हमारी बॉडी cell से मिलकर बनी हुई है। ठीक है, तो हर चीज़ जो है वो cell से बनकर बनी हुई है। जैसे कुछ भी ले लो, अपने बॉडी का एक छोटा पार्ट ले लो, तो उसमें ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। आपका केंद्रक पाया जाता है, राइबोसोम पाया जाता है, केंद्रक, माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी बॉडी, बहुत सारी चीज़ें इसमें पाई जाती हैं। अच्छा, जो आपका ये माइटोकॉन्ड्रिया है, इसके बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा। माइटोकॉन्ड्रिया को क्या, क्या है, कोशिका का गृह, ऊर्जा गृह या पावर हाउस ऑफ cell कहते हैं। इसमें क्या होता है, कोशिकीय श्वसन की क्रिया होती है। यह जो होता है आपका एटीपी को एडीपी में तथा एडीपी को एटीपी में परिवर्तित करता है। अभी मैंने ऊपर बताया था जो आपका स्थानांतरित होता है उसके बारे में। अच्छा, जो आपका ये होता है कोशिका का मस्तिष्क, केंद्रक जो बोला जाता है, केंद्रक क्या बोल, केंद्रक को क्या बोला जाता है, ये तो इसका राइट आंसर तो आपका क्या हो गया, ये माइटोकॉन्ड्रिया हो गया। और जो कोशिका का होने वाली जो क्रियाओं पर नियंत्रण करता है वो कौन करता है, आपका केंद्रक करता है। देखो कोई भी बॉडी होती है, मैं इस तरीके से यार मैं किसी ना आपको बायो पढ़ाऊंगा पूरी। ये बॉडी है, इसमें एक केंद्रक होता है, ठीक है, इसमें राइबोसोम होता है, ये छोटे छोटे इस तरीके से, इसमें जो माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है और गोल्जी बॉडी भी होती है इस तरीके से ट्यूब टाइप की। इस तरीके से आपका cell तैयार होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, किस ताप पर एंजाइम अधिक सक्रिय होते हैं? तीस डिग्री सेंटीग्रेड, चालीस डिग्री सेंटीग्रेड या फिर बीस डिग्री सेंटीग्रेड या बासठ डिग्री सेंटीग्रेड। तो किस ताप पर जो होता है वो एंजाइम अधिक सक्रिय होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चालीस डिग्री सेंटीग्रेड पर एंजाइम क्या होते हैं, अधिक सक्रिय होते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी, शरीर में अधिकतम ऊर्जा संचय किस पदार्थ के रूप में होता है? प्रोटीन, ग्लाइकोजन, vitamin या फिर वसा। तो शरीर में अधिकतम ऊर्जा संचय किस पदार्थ के रूप में होता है? तो इजी क्वेश्चन है, आराम से बता सकते हो। सबसे अधिक ऊर्जा संचय जो होती है, सबसे अधिक ऊर्जा जो मिलती है हमें वो वसा से मिलती है, ठीक है, याद रखना। मैं बता देता हूँ, देखिए एक ग्राम वसा, एक ग्राम जो आपकी वसा होती है, वसा जो होती है तेली वेली, तेल वाली जो चीज़ें होती हैं उनमें ज़्यादा वसा पाया जाता है। तो एक ग्राम वसा जब टूटती है तो इसमें आपको नाइन पॉइंट वन कैलोरी जो है वो ऊर्जा प्राप्त होती है। कितनी? Nine point nine point one calorie ऊर्जा आपको प्राप्त होती है। अच्छा, जो आपका ये होता है प्रोटीन होता है, एक ग्राम प्रोटीन अगर टूटती है तो इसमें आपको 4.2 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। याद रखना, एक ग्राम वसा अगर टूटेगी तो 9.1 कैलोरी आपको ऊर्जा प्राप्त होगी। और प्रोटीन अगर टूटता है तो आपको एक ग्राम प्रोटीन टूटता है तो 4.2 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। जो आपका बिल्डिंग मसल्स जो जिम वगैरह करते हैं उन्हें प्रोटीन की ज़्यादा आवश्यकता होती है, उसी वजह से बॉडी बनती है। vitamin जो होते हैं, vitamin आपके बॉडी में ऑब्जर्व हो जाते हैं, ये आपके रोगों से लड़ने में काम आते हैं। आपका वसा जो होता है, वसा जो मोटापा चढ़ता है वो वसा की वजह से चढ़ता है। क्वेश्चन खत्म हो गए। गाइस, वीडियो कैसी लगी लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करना ना भूलना। जो लोग भी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। घर पर रहें, सेफ रहें, ओके बाय। और मोटिवेशनल थॉट लिखना, मैं नेक्स्ट टाइम इसी वीडियो में लेकर आऊँगा। Okay bye everyone.